Hello everyone, myself Sakshi from Ascending Study Academy. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं reproduction in plant, class seventh का ये रिवीजन है। आइए देखते हैं रिप्रोडक्शन क्या होता है। रिप्रोडक्शन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें पेरेंट्स एक न्यू यंग वंस को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। री मीन्स दोबारा, प्रोडक्शन मीन्स प्रोड्यूस होना। तो रिप्रोडक्शन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि पेरेंट्स क्या करते हैं, प्रोडक्शन के थ्रू ऑफ स्प्रिंग को जन्म देते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं the production of new individual from their parents. जैसे हम लोग या ह्यूमंस में क्या होता है कि हम लोग अपने पेरेंट्स से प्रोड्यूस होते हैं, वैसे ही सेम टू सेम प्लांट्स में होता है, ठीक है। वो अपने पेरेंट्स से न्यू ऑफ स्प्रिंग में चेंज होते हैं, उसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं रिप्रोडक्शन। प्लांट्स किस किस चीज़ से मिलके बना होता है? स्टेम से, लीफ से, रूट से, फ्लावर से, फ्रूट से, ठीक है। तो जो रूट, स्टेम और लीव्स है उसको हम लोग वेजिटेटिव पार्ट्स बोलते हैं, ठीक है। कौन सा पार्ट बोलते हैं? Vegetative parts. Plant have root, stem and leaves, these are called vegetative parts. और जो फ्लावर्स है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Reproductive part. Reproductive parts flower को क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये मेल और फीमेल दोनों गैमेट को कंसिस्ट करता है। ये देखते हैं मोड ऑफ रिप्रोडक्शन क्या होता है। दो टाइप के रिप्रोडक्शन होते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है? जिसमें कि गैमेट्स का इन्वॉल्वमेंट नहीं हो, ठीक है। जिसमें गैमेट्स का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है, जैसे कि प्लांट्स में हो गया root, stem, leaves, bud etcetera. आइए देखते हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। मैंने बताया कि प्लांट्स में वेजिटेटिव पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं, रूट, स्टेम, बड। उसी के थ्रू रिप्रोडक्शन होना हम लोग बोलेंगे वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, ठीक है। देखिए रूट से कैसे रिप्रोडक्शन होता है, एग्जाम्पल है स्वीट पोटैटो एंड डहलिया, ठीक है। रूट से जैसे कोई भी प्लांट अगर रूट से अटैच है, अगर वो डिटैच हो जाता है अपने पेरेंट्स प्लांट से और कहीं जाके सॉइल में फॉलोअप हो जाता है, फिर से वहाँ वो एक नया पौधा ग्रो करने लगेगा, ठीक है। When detach from plant can grow into new plant. जब भी अपने पेरेंट प्लांट से डिटैच होता है तो वो न्यू प्लांट में ग्रो होने लगता है। The swollen tubers roots are rich in sugar. पेड़ ज़मीन के नीचे जो रूट्स होते हैं, जो रूट्स होते हैं वो ट्यूबर के फॉर्म में होते हैं, जैसे कि शुगर स्वीट पोटैटो में होता है। वो क्या करते हैं, वो फ्रूट्स के फ्रूट्स के रूप में हम लोग उसको लेते हैं और वो स्टोर भी किया जा सकता है and sown in next season, उसे हम अगले सीजन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं एग्रीकल्चर में। बाय स्टेम, स्टेम के थ्रू कैसे हमारा, अ, स्टेम के थ्रू कैसे हमारा रिप्रोडक्शन होता है, देखिए इसका एग्जाम्पल है पोटैटो, जिंजर, टर्मरिक, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। पोटैटो क्या होता है आप लोगों ने देखा होगा आपके घर में पोटैटो, पोटैटो के ऊपर छोटा छोटा काला काला होता है, उसे हम लोग आई बड बोलते हैं, ठीक है। पोटैटो को अगर हम लोग छोटे छोटे पार्ट्स में कट करके सॉइल के अंदर उसको बरीड कर देते हैं जिसमें कि आई प्रेजेंट हो, जिस पोटैटो में आई प्रेजेंट हो, कुछ दिन बाद अगर हम लोग उसमें प्रॉपरली पानी दे, उसका देखभाल करें तो कुछ दिन बाद वो नए प्लांट में ग्रो कर सकता है, ठीक है। तो स्टेम के थ्रू एक नया प्लांट डेवलप हो गया। और जिंजर में और टर्मरिक में क्या होता है, राइजोम्स प्रेजेंट होता है, ठीक है। उनमें भी क्या प्रेजेंट होता है, बड। जैसे इनके में ये जो इसमें दिख रहा है ऐसे नीचे, इसको हम लोग राइजोम्स बोलते हैं। वो भी स्टेम के थ्रू, जैसे कि पोटैटोज जर्मिनेट होता है वैसे जिंजर और टर्मरिक भी जर्मिनेट होते हैं, ठीक है। Onion is also a type of modified shoot, onion भी मॉडिफाइड शूट के अंदर ही आता है। बाई बड, बड के थ्रू देखिए, जैसे ये लीफ है ब्रायोफाइलम का, इसके मार्जिन पे देखिए बड्स है, ठीक है। जैसे ही ये बड यहाँ से डिटैच होके कहीं मॉइस्ट सॉइल वगैरह में फॉल होगा, कुछ टाइम बाद ये नया जर्मिनेट हो जाएगा, ठीक है, नया प्रोड्यूस हो जाएगा। देखिए बाई बड के थ्रू किसमें होता है, ब्रायोफाइलम में, which has bud in the margin of leaf. Margin means किनारा होता है, लीफ के किनारे पे बड प्रेजेंट होता है। क्या होता है कि leaf of this plant fall on the moist moist soil, गीले सॉइल में अगर ये फॉल हो जाएगा तो each bud can give rise to a new plant. एक बड जो सब इसमें लगे, हर एक बड कैपेबल होता है न्यू प्लांट को ग्रोथ कराने में, ग्रोथ करने में, ठीक है। बडिंग के थ्रू देखिए कैसे हम लोग प्लांट में रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल में ईस्ट सेल है, इसमें क्या हुआ, धीरे धीरे यहाँ से बड डेवलप हो रहा है, ठीक है। बड डेवलप होते होते ये न्यू बड में फॉर्म हो गया। जैसे ही ये न्यू बड में प्रिपेयर होता है, यहाँ से ये कट डिटैच हो जाता है, डिटैच होके ये फिर से एक नया ग्रोथ होने के लिए रेडी हो गया, ठीक है। The small bulb like projection coming out from the yeast, Y E S T, yeast cell is called bud, ठीक है। The bud grow gradually grow, देखिए धीरे धीरे बढ़ रहा है एंड गेट डिटैच, जैसे ये बढ़ जाता है ये डिटैच हो जाता है फ्रॉम द पेरेंट सेल। ये पेरेंट सेल है, ये न्यू सेल है, तो यहाँ से ये डिटैच हो जाता है and form yeast cell, new yeast cell का फॉर्मेशन कर देता है। बाय फ्रेगमेंटेशन देखिए कैसे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है, सॉरी। इसमें क्या होता है कि एल्गी होता है, जैसे इसको वाटर और न्यूट्रिएंट्स प्रॉपर अमाउंट में मिलने लगते हैं, ये तुरंत तेज़ी से बढ़ने लगता है। बढ़ते बढ़ते फ्रेगमेंटेशन मतलब किसी भी दो पार्ट में टूटना। देखिए ये एक जैसे एक पूरा है ब्रांच, जैसे ये रिप्रोडक्शन होने लगा जल्दी जल्दी ये अपन को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, फ्रेगमेंट हो गया, टूट गया, ठीक है। इसी प्रोसेस को हम लोग फ्रेगमेंटेशन बोलते हैं। It is common in filamentous algae like Spirogyra. ये एग्जाम्पल किस चीज़ का है? स्पायरोगैरा का, ठीक है। When water and nutrients are available, जैसे इसको अगर वाटर न्यूट्रिएंट्स प्रॉपर अमाउंट में मिलता है वो रैपिडली मल्टीप्लाई होने लगता है, ठीक है, फ्रेगमेंटेशन के थ्रू। फिर this fragments grown into new individual, ये फ्रैगमेंट हो जाते हैं और फिर दो नए इंडिविजुअल में प्रोड्यूस हो जाते हैं। स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू भी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है। जैसे कि हम लोगों ने देखा होगा कि ब्रेड पे अचानक से कुछ दिन बाद अगर हम लोग खुले में ब्रेड रखें तो उससे फंजाई आ जाती है, ठीक है। वो कैसे होता है? वो स्पोर के थ्रू होता है। स्पोर क्या होता है कि हमेशा एयर में ट्रैवल करते रहता है। स्पो स्पोर जो होता है एक कोट के प्रोटेक्टिव कोट के थ्रू कवर अप रहता है, ठीक है, जो कि हाई टेम्परेचर और लो ह्यूमिडिटी को भी सह सकता है। और फिर जैसे ही इसका फेवरेबल टेम्परेचर आता है ये वहाँ से नए स्पोर का जर्मिनेशन करने लगता है और एक न्यू इंडिविजुअल में डेवलप हो जाता है। आइए देखते हैं कि स्पोर फॉर्मेशन कहाँ होता है। फंजाई ऑन ब्रेड पीसेस, ठीक है, स्पायरोगैरा में भी होता है। Grow from spore which are present in air, ये एयर में प्रेजेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि they are light and they can cover long distance. हल्का चीज़ जैसे रुई है तो थोड़ा उड़ सकता है, वैसे है ये बहुत माइन्यूट होते हैं, नेक्ड आई से नहीं दिख सकते। Spore is covered by hard protective coat, ये स्पोर जो होता है हार्ड प्रोटेक्टिव कोट से कवर अप रहता है, जो कि withstand on favourable condition such as high temperature and low humidity. ये हाई टेम्परेचर और लो ह्यूमिडिटी पे भी ये अपना रह सकता है, ठीक है, ये ख़राब नहीं होता है। फिर जैसे इनको फेवरेबल कंडीशन मिलता है इनका स्पोर क्या होता है, जर्मिनेट होके न्यू इंडिविजुअल में डेवलप हो जाता है। <clears throat> आर्टिफिशियल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन क्या होता है? इसके पहले जो मैंने पढ़ा पढ़ाया वो नेचुरली वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है। आजकल हम लोग आर्टिफिशियली वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी कर सकते हैं। ये किसके थ्रू होता है? कटिंग के थ्रू होता है, ग्राफ्टिंग के थ्रू होता है और लेयरिंग के थ्रू होता है। कटिंग देखिए क्या होता है, किसी भी एक प्लांट से जैसे हम लोगों ने लिया, इसका स्टेम कट करके हम लोग किसी अच्छे दूसरे जगह जहाँ सॉइल मॉइस्ट हो, जहाँ हम लोग इसका केयर कर सके, इसको हम लोग सॉइल में डीप कर देते हैं। कुछ दिन बाद इसमें क्या होता है, फिर से रूट जर्मिनेट होने लगता है और एक न्यू इंडिविजुअल प्लांट में ये ग्रोथ हो जाता है। इसका एग्जाम्पल क्या है, रोज़ में होता है। रोज़ का अगर हम लोग स्टेम कट करके उसको अलग से किसी गमले में लगा दे सॉइल के अंदर डीप करके, तो उसका क्या होता है, अगर हम लोग रोज़ के प्लांट के स्टेम को कट करके कहीं दूसरे जगह अगर हम लोग सॉइल में डिप कर देते हैं तो कुछ दिन बाद उसके स्टेम से ही रूट का जर्मिनेशन होने लगता है सॉइल के अंदर और एक नए प्लांट में डेवलप हो जाता है। और ये देखते हैं कटिंग क्या होता है कि healthy young branch of plant, ठीक है, किसी हेल्दी प्लांट का हम लोग ब्रांच ले लिए, having leaf bud and cut off and planted in moist soil, ठीक है। फिर देन इट डेवलप्ड रूट, वही जो है स्टेम में रूट डेवलप होने लगता है and grow into a new plant. Example में क्या क्या आ जाएगा, रोज़ आ जाएगा, शुगर केन आ जाएगा, पाइनएप्पल आ जाएगा, ठीक है। ग्राफ्टिंग के थ्रू देखिए कैसे आर्टिफिशियल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है। ये बेसिकली ऑर्नामेंटल फ्लावर्स जो होते हैं और फ्रूट्स होते हैं उनके लिए यूज़ किया जाता है। फिर नए वेराइटी को जन्म देंगे जैसे हाइब्रिड वेराइटी। हाइब्रिड वेराइटी मतलब क्या होता है कि अपने पेरेंट्स से अलग अलग दिखेंगे ये लोग। दो प्लांट्स को मिला के एक का फॉर्मेशन होना, जैसे कोई रेड फ्लावर है और वाइट फ्लावर है, हम दोनों इसको मिला के ग्राफ्टिंग के थ्रू हम लोग इसको पिंक फ्लावर के रूप में नया जर्मिनेट कर सकते हैं। इसे हम लोग बोलेंगे हाइब्रिड वेराइटी, ठीक है। ना वो रेड ही जर्मिनेट होगा ना वाइट, वो दोनों का कलर मिक्स करके, हाइब्रिड मीन्स मिक्सअप। क्या होता है कि it involve the detaching a twig और बड ऑफ वन प्लांट। एक प्लांट ऐसा है, जैसे ये प्लांट है तो हम लोग जिसमें फ्लावर बड वगैरह लगा है इसको यहाँ से कट कर लेंगे स्टेम से, ठीक है, and keeping it over the cut off stem of other plant. फिर हम लोग क्या करेंगे, एक ऐसा हम लोग प्लांट लेंगे जिसका स्टेम है बस और इसमें फ्लावर वगैरह नहीं है और ये अच्छे से सॉइल के अंदर ये स्टेम होना चाहिए। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसका स्टेम, इसका स्टेम हम लोग इसके पे ग्राफ्ट करके बांध के कुछ दिन के लिए रख देते हैं, ठीक है। The stock should have an extensive root system under soil. Stock क्या होता है कि एक ऐसा स्टेम है जो कि सिर्फ सॉइल के अंदर से इसका कनेक्शन रहना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। The tissue of stalk and scion are join together to form one plant. कुछ दिन बाद ये दोनों ज्वाइन होके एक नया प्लांट बना लेंगे। After few days the plant start giving one new branches, so combined feature of both plant. फिर हाइब्रिड वेराइटीज़ का इसमें फ्लावर या फ्रूट जर्मिनेट होने लगेगा, डेवलप होने लगेगा। देखिए जैसे इस फिगर, इसका एग्जाम्पल क्या है, रोज़ है। आजकल बहुत सारे वैरायटी के रोज़ आने लगे हैं। किसके थ्रू होता है, ग्राफ्टिंग के थ्रू ही होता है। जैसे जिस कलर का कॉम्बिनेशन हमको चाहिए उसका हम लोग स्टॉक लेंगे, सियोन लेंगे और उसके बाद ग्राफ्टिंग के थ्रू हम लोग एक नया हाइब्रिड वेराइटीज़ जर्मिनेट कर सकते हैं। रोज़ में होता है, मैंगो में, गुआवा में और बहुत सारे फ्रूट्स प्लांट में। देखिए जैसे इस फिगर में दिखाया गया है, ये इसका सियोन है, इसमें से लिया गया है, ठीक है, इसका, और ये इस, ये इसका स्टॉक है। फिर दोनों को ग्राफ्टिंग के थ्रू कंबाइन करके एक नया कलर का फ्लावर जर्मिनेट हो गया, ना कि ये रेड है और ना ही पिंक है, ये वॉयलेट कलर हो गया, ठीक है।
आइए देखते हैं लेयरिंग थर्ड प्रोसेस कैसे होता है। एग्जाम्पल किसमें लेयरिंग हो सकता है? जैस्मीन में, ग्रेप वाइन में, ठीक है। देखिए जैसे इस फिगर में दिखाया गया है कि एक पेड़ है पूरा, उसके ब्रांच को हम लोग को सॉइल के अंदर डीप करके रखना है। कुछ दिन बाद ऐसा होगा कि स्टेम से रूट्स डेवलप होने लगेंगे और एक नए प्लांट में ये डेवलप हो जाएगा, ठीक है। The lower branch of plants are break down and covered with moist soil after removing और ring of bark from stem. Stem से हम लोग को बार्क हटा के उसको हम लोग को सॉइल के अंदर डीप कर देना है। कुछ दिन बाद क्या होगा, after few weeks new roots develop, यहाँ से फिर न्यू रूट्स डेवलप होने लगेगा and plant is separated from original plant, फिर एक ये नया प्लांट डेवलप हो जाएगा। इसी प्रोसेस को हम लोग लेयरिंग बोलते हैं। किसमें होता है? जैस्मीन में, ग्रेप वाइन में। आइए देखते हैं एडवांटेज। इसका एडवांटेज क्या है वेजिटेटिव प्रोपगेशन का? It is a faster method as the plant take less time to growth in new plants. Naturally वे अगर प्लांट ग्रो होता है तो थोड़ा ज़्यादा समय लगता है, लेकिन अगर हम लोग वेजिटेटिव प्रोपगेशन के थ्रू अगर हम लोग प्लांट को जर्मिनेट करें तो ये बहुत कम समय लेता है, ठीक है। New plants are exactly resemble the parents plants are form. अगर हम लोग अगर एक ही पेरेंट्स से अगर उसको हम लोग बार बार जर्मिनेट करते हैं तो क्या करता है कि अपना सेम एज अ पेरेंट्स वो कैरेक्टर रिसेंबल करता है, ठीक है। Thus help in conserving characteristic feature of parents plant. अगर हम लोग को एक ही पौधे जैसा हम लोग को सब जगह उगाना है तो हम लोग इसमें बहुत हेल्पफुल रहता है vegetative propagation. Plant which do not flower have seeds. ऐसा प्लांट जिसमें ना फ्लावर है ना सीड है, उसके बिना भी हम लोग उस पेड़ से नया एक पेड़ जर्मिनेट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि लेयरिंग के थ्रू, ग्राफ्टिंग के through. Plants need less attention. ऐसा प्लांट्स जो है ज़्यादा देखभाल करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, लेकिन इसके कुछ डिसएडवांटेज भी हैं। देखिए क्या है, इट्स लीड्स ओवर क्राउडिंग। ये बहुत जल्दी जल्दी जर्मिनेट तो बहुत ओवर क्राउडिंग हो जाता है। इससे क्या होता है कि जेनेटिक वेरिएशन लॉस हो जाता है, कोई नया हेरिडेटरी कैरेक्टर ही नहीं शो होगा, जिससे कि इसमें डिजीजेस के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है? मेल और फीमेल पार्ट्स जिसमें प्रेजेंट हो, ठीक है, और उनके थ्रू जाइगेट होके फर्टिलाइजेशन हो, उसी प्रोसेस को हम लोग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बेसिकली जिसमें मेल और फीमेल गैमेट का इन्वॉल्वमेंट हो। तो हम मैंने बताया था कि प्लांट्स में कौन सा रिप्रोडक्टिव पार्ट्स होता है? फ्लावर। फ्लावर में मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स दोनों प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो देखिए मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स प्लांट्स में क्या होते हैं? स्टेमन होता है। Stamens are the male reproductive parts और पिस्टिल क्या है? फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स। ये रिमेंबर करने वाली बात है कि मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स प्लांट में कौन है? स्टेमन है और फीमेल पिस्टिल है। प्लांट्स दो टाइप के सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो टाइप्स के फ्लावर प्रेजेंट होते हैं, यूनिसेक्सुअल और bisexual. Uni means single, सिंगल सेक्स एक ऐसा फ्लावर उसमें या तो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट हो या फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट हो, ठीक है। उसमें दोनों पार्ट नहीं प्रेजेंट होगा। यूनी मीन्स सिंगल सेक्स, या उसमें मेल प्रेजेंट हो या फीमेल प्रेजेंट हो, ठीक है। इसका एग्जाम्पल हो गया कॉर्न, पपाया, कुकम्बर। और बाईसेक्सुअल प्लांट्स, बाई मीन्स दो, जिसमें कि दोनों स्टेमन भी प्रेजेंट हो pistil, that is male reproductive part भी प्रेजेंट हो और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी प्रेजेंट हो। इसका एग्जाम्पल क्या है? मस्टर्ड, रोज, ट्यूनिया, ठीक है। हम देखिए इस फिगर में दिखाया गया है कि स्टेमन है, ठीक है। स्टेमन किसका है पार्ट? मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, और पिस्टिल है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। देखिए जो एंथर है ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, stamen. Stamen consist to anther और फिलामेंट से मिलकर स्टेमन बना हुआ है। जो एंथर है वो क्या करता है, यही पॉलन ग्रेन कंसिस्ट करता है, इसी को हम लोग मेल गैमेट कहते हैं। एंथर पे ही पॉलन ग्रेन प्रेजेंट होता है। और देखिए ओवरी, फीमेल में ओव्यूल, ये देखिए ये ओवरी है, ओवरी के अंदर ओव्यूल्स प्रेजेंट है छोटे छोटे, ठीक है। ओव्यूल के अंदर ही एग का फॉर्मेशन होता है, एग फॉर्म बनता है। फर्टिलाइजेशन क्या होता है, जब भी मेल और फीमेल गैमेट फ्यूज़ होते हैं तो क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होता है। देखिए जैसे इसमें दिखाया गया ये सिर्फ एग है और ये क्या है, ये पॉलन ग्रेन है। अभी ये दोनों मिले नहीं हैं तो ये फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, लेकिन जैसे ही पॉलन अगर पिस्टल के ऊपर आता है तो एक पॉलन ट्यूब बना लेता है, ठीक है। और यही पॉलन ट्यूब के through pollen grain, pollen grain आते आते क्या करता है, एग के साथ फ्यूज़ कर लेता है। फ्यूज़ करके क्या बनाता है, जाइगोट बना लेता है। जब एग और पॉलन ग्रेन पॉलन ट्यूब के थ्रू आके मिक्स होते हैं तो जाइगोट बना लेते हैं। इसी प्रोसेस को हम लोग फर्टिलाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। देखिए आफ्टर पॉलिनेशन, जैसे ही पॉलिनेशन हुआ, pollen tube grows down from the pollen grain through the pistil. जो ये पॉलन ग्रेन है धीरे धीरे बढ़ने लगता है पॉलन ट्यूब के थ्रू पिस्टिल पे, ठीक है। It grows until it reaches the ovule. ये तब तक बढ़ता है जब तक ये ओव्यूल के साथ अटैच ना हो जाए। The pollen grains move into ovule. मैंने बताया पॉलन ग्रेन्स ओव्यूल के अंदर मूव कर जाता है और फ्यूज़ करके क्या बनाता है, जाइगोट, ठीक है। फिर zygote develop into an embryo. Zygote धीरे धीरे डिवाइड होके एम्ब्रियो बना लेता है। फिर द ओव्यूल, सॉरी ये ओव्यूल रहेगा, ovule with fertilized egg. Fertilized egg किसको हम लोग बोलेंगे, जब पॉलन ग्रेन एग के साथ कंबाइन होके फर्टिलाइज्ड हो जाएगा उसको हम लोग फर्टिलाइज्ड एग बोलेंगे, ठीक है। तो ovule with fertilized egg mature into seed. Seed कब बनता है, जब फर्टिलाइज्ड एग ओव्यूल के साथ मिक्सअप हो जाता है, मैच्योर हो जाता है, तो वो सीड का फॉर्मेशन कर लेता है।
और फ्रूट कहाँ से डेवलप होता है? Fruit develop from ovary, ovary से फ्रूट डेवलप होता है और सीड फ्रॉम ओव्यूल, ओव्यूल से सीड का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। फ्रूट इज़ राइपेंड ओवरी, ये पूछा जाता है कि फ्रूट क्या है? फ्रूट एक राइपेंड ओवरी है, पका हुआ ओवरी को ही हम लोग फ्रूट बोलते हैं। और फ्रूट का क्या काम होता है? Fruit protect the seeds, seed का प्रोटेक्शन करता है फ्रूट, फ्रूट डिस्पर्सल में काम करता है। देखिए पॉलिनेशन क्या होता है? The transfer of pollen from the anther to the stigma of flower is called pollination. Pollination क्या होता है कि जब स्टिग्मा से, जब एंथर स्टिग्मा पे जाता है फिर कंबाइन होकर वो जाइगोट का फॉर्मेशन करता है, इसी को पॉलिनेशन बोलते हैं। किसी किसी फ्लावर में तो या ये सेम फ्लावर में पॉलिनेशन हो सकता है या डिफरेंट फ्लावर में पॉलिनेशन। जब सेल सेम एक ही फ्लावर में पॉलिनेशन हो उसको हम लोग सेल्फ पॉलिनेशन बोलते हैं, ठीक है। If pollen lands on the stigma of same flower, जैसे ही एंथर से पॉलन अगर स्टिग्मा पे आके एक ही, देखिए जैसे ये एक ही फ्लावर है, इसमें स्टिग्मा भी प्रेजेंट है और पॉलन, जब ये पॉलन इस पे आके लैंड अप हो जाएगा, ठीक है, तो ये हम लोग क्या बोलेंगे? सेल्फ पॉलिनेशन। लेकिन अगर ये एक ये फ्लावर है, ये दूसरा फ्लावर है, ठीक है, लेकिन अगर इसका एंथर इसके स्टिग्मा पे जाके, इसका एंथर इसके स्टिग्मा पे जाके ज्वाइन होके जाइगोट का फॉर्मेशन करेगा, ऐसे पॉलिनेशन को हम लोग क्रॉस पॉलिनेशन, क्रॉस मीन्स एक दूसरे से, सेल्फ मीन्स खुद में, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्रॉस पॉलिनेशन क्या होता है। When the pollen of flower lands on the stigma of another flower, ठीक है, इसका एंथर का एक फ्लावर रहेगा और स्टिग्मा का दूसरा फ्लावर, जब ये उस पर जाके लैंड अप हो जाएंगे उसी को हम लोग क्या बोलेंगे? Cross pollination. Agents of pollination, pollination ऐसे ही नहीं होता, उसके लिए बहुत सारे एजेंट्स की ज़रूरत होती है। जैसे कि एजेंट्स क्या होता है जो कि पॉलन ग्रेन को कैरी कर सके। देखिए these agents में भी इंसेक्ट हो सकते हैं, बर्ड्स हो सकते हैं, विंड हो सकता है, वाटर हो सकता है और अदर एनिमल भी हो सकते हैं। इनको हमको लोग क्या बोलेंगे? Pollinating agent. Pollinating agent mean जो कि पॉलिनेशन करवाता हो, ठीक है। इंसेक्ट्स में देखिए क्या होता है, इंसेक्ट्स कैसे पॉलिनेशन करते हैं? जो फ्लावर कलर कलरफुल होते हैं, जिसमें सेंट्स होता है, जिसमें नेक्टर होते हैं, वैसे फ्लावर पे ज़्यादातर इंसेक्ट्स बैठते हैं। और फिर क्या करते हैं, जब उनको नेक्टर कलेक्ट करना होता है फ्लावर से तो उसमें बैठते हैं और फिर कुछ पॉलन उनके बॉडी पार्ट्स में चिपक जाते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद वो नेक्टर लेने के लिए दूसरे प्लांट में जाते हैं तो क्या होता है, वहाँ से उनका पॉलन उसके स्टिग्मा पे फॉलोअप हो जाता है और फिर वही पॉलिनेशन हो जाता है, ठीक है। When they visit another flower the pollen grains fall on stigma, responsible for cross pollination.
विंड के थ्रू कैसे होता है? विंड से ऐसे फ्लावर होते हैं जो कि स्मॉल होते हैं, ज़्यादा चमकीले कलर के नहीं होते हैं, बहुत हल्के कलर के होते हैं और जो कि नेक्टर बिल्कुल नहीं प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो उनका पॉलन ग्रेन बहुत लाइट होता है जो कि एयर के साथ ईजिली फ्लो होने लगता है और फिर जब फ्लो होता है फिर उसको कभी किसी स्टिग्मा पे जाके मिल जाता है तो पॉलिनेशन हो जाता है, क्रॉस पॉलिनेशन। एग्जाम्पल में मेज़ और वीट, वीट और मेज़ में कैसा पॉलिनेशन होता है, किसके थ्रू? विंड के through. Seed dispersal and its significance. Seed dispersal क्या होता है कि the process by which seed are scatter to the distance places, by which seed are scatter to the distance places, ऐसा प्रोसेस जिसमें कि सीड दूसरे जगह स्कैटर्ड हो सके, ठीक है, उसी को हम लोग डिस्पर्सल ऑफ सीड बोलते हैं। क्या करता है? Help plants in invading new habits, ये सीड को नए हैबिट्स में जर्मिनेट करने के लिए इन्वेड करता है, ठीक है। Fruits and seed can be disperse by wind, water and animal. इसके लिए भी एजेंट चाहिए रहता है, कभी विंड से, कभी वाटर से, कभी एनिमल के थ्रू ये सीड का डिस्पर्सल होता है, ठीक है। विंड के थ्रू कैसे सीड डिस्पर्स होता है? Usually small and light colour in flower, जो ऐसे फ्लावर होते हैं जो कि कलर लेस होते हैं, मतलब हल्के कलर के होते हैं, छोटे होते हैं, जैसे कि कॉटन देखिए इसमें दिखाया गया है, डेलियन होता है, मैपल, ठीक है। जो मैपल ड्रमस्टिक ग्रासेस होते हैं उनमें जैसे कभी आप लोगों ने ग्रासेस देखा हो उनमें थोड़ा थोड़ा ऐसे विंग्स की तरह होते हैं ना, वो क्या होता है, wings attached to them and with the help to float in the air, उसके द्वारा क्या करते हैं वो एयर के थ्रू फ्लोट करते हैं। वाटर के थ्रू क्या होता है, जो ऐसे प्लांट्स जो पानी के किनारे या पानी में जो प्रोड्यूस होते हैं वो वाटर के थ्रू क्या होता है, डिस्पर्स होते हैं। इसका एग्जांपल क्या है, कोकोनट हो गया, लोटस हो गया। एनिमल के थ्रू कैसे होता है, कभी-कभी जैसे चिड़िया या, उम, कुछ जानवर फ्रूट्स के साथ साथ सीड भी खा लेते हैं, लेकिन सीड क्या होता है, डाइजेस्ट हो नहीं पाता है, वो एक्सक्रीटरी वेस्ट मटेरियल के थ्रू, एक्सक्रीशन के थ्रू बाहर आ जाता है, जिससे कि डिस्पर्सल हो गया। फिर वहाँ अगर उनको प्रॉपर कंडीशन मिला, प्रॉपर इन्वायरमेंट मिला, तो क्या हो जाता है, रेडी टू ग्रो, ग्रो होने के लिए तैयार हो जाते हैं। सेल्फ एक्सप्लोरेशन के थ्रू भी कभी-कभी होता है सीड डिस्पर्सल। देखिए, sometimes the fruit of some plant burst, ठीक है, with sudden jerk on the drying. कभी-कभी ऐसा होता है कि जैसे ये प्लांट सूख जाते हैं तो बर्स्ट हो जाते हैं, मतलब खुल जाते हैं, ठीक है। इससे क्या होता है कि इनमें देखिए सारे सीड अपने आप हवा के थ्रू या जैसे भी सीड डिस्पर्सल होने लगता है अपने पेरेंट्स से कहीं दूसरे जगह पे। इसमें इसका एग्जांपल होता है बैल्सम का, कैस्टर का, पी का, लेग्यूमी का, ठीक है। आइए देखते हैं सीड को जर्मिनेट होने के लिए कंडीशन बहुत ही ज़रूरी होता है, ठीक है। प्रॉपर कंडीशन अगर रहेगा तभी हमारा सीड जो है अच्छे अमाउंट में या अच्छे तरीके से ग्रोथ कर पाएगा। उसके लिए प्रॉपर अमाउंट में मॉइस्चर होना, एयर होना, टेम्परेचर, सॉइल का पीएच वगैरह सब में, आ, अच्छे से कंडीशन में होना बहुत ज़रूरी है। So thanks for watching and don't forget to like and subscribe. Thank you.